हेलो फ्रेंट्स तो आज हम बनाने जा रहे हैं कच्छे आम और पुदीने की चटनी जो की बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनती है इस चटनी को आप समोसे पकोड़े या चाट के साथ खाएंगे तो आपके समोसे पकोड़े और चाट का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़ आम और पुदीने की चटनी बनाने के लिए जो इंग्रीडेंट्स में लें लिए हैं वो है पुदीना और चोटे आम दोर कच्छे आम लिए हैं तो पुदीने को मैंने तोड़ लिया है उसकी पतिया अच्छे से वाश कर ली हैं दो से तीन बार उसे धो लिया है और उसे प तो जादा भी ले सकते अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो क्योंकि मैं दूसरी जो लाल मिर्चे इसका यूज नहीं कर रही हूं इसमें और मसालों मैं पांच से छे लसुन की कलियां ली है और एक चमद काला नमक लिया है एक चमद सादा नमक लिया है और वन फोर चमद मै है और कच्छे आम जो थे हुसको मैंनेसी तरह से कट कर लिया है उसे डाल दिया है जार में और जो पूदीना है उसे भी मैं इस तरह से ब्लेंडर में डाल दूंगी यह बहुत ही टेस्ती बनती है यह जदिं-बनती चत्नी उतरह इसमें मैं रिम इच्छी ली की के सबैदμέ forbidden जो हैंघ्रिंटेस हमने मसाले लिए थे उसको भी डाल देना है और इन्हें तो इस तरह सरट कैसी इसने भी सारे मसालो को मैं डालना है और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जैसे कि त्सक्तिक करूद की पाणी आगी चैनी धाना ओš करके आपने इसे को Blend करना है तो यह देखे मेने Blen'd कर लिए और चट्णी जो है मारी इस तरह से बन आकर तैयार हो गई है यह देखे बहुत ही Tasty है यह बहुत ही टेस्टी है इस आप इस इस चट्णी को प्कॉरे के साथ समोसे के साथ यहां रोटी के साथ खाएंगे तो आपकी चपात खाने का टेस्ट यह बढ़ा देगी तो इसे मैंने इस बॉल में ट्रांसफर कर दिया है यह रेस्पी आपको मेरी कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईएगा तो मिलते हैं